Indore में कोरोना वायरस से चल रही जंग के बीच एक ऐसी खबर आई है जिसमें इंदौर नगर निगम के इतिहास में पहली बार महिला अधिकारी को निगम की कमान मिली है। राज्य सरकार ने भारतीय प्रशासनिक सेवा की वरिष्ठ अधिकारी प्रतिभा पाल को कमिश्नर के पद पर पदस्थ किया है। वो नगर निगम की तिरपनवीं कमिश्नर है। 2000 बेच की आईएएस अफसर प्रतिभा पाल अपनी कार्यशैली को लेकर काफ़ी प्रसिद्ध है। प्रतिभा पाल का कहना है कि कम्युनिटी के लिए सोचना और बढ़ावा देना किसी संस्था और अधिकारी का प्राथमिक कर्तव्य होना चाहिए। सोशल स्ट्रक्चर हमेशा सफल होता है। सबको साथ लेकर चलने वालों को इतिहास पूछता है और दोबारा पढ़ा जाता है। कम्युनिटी ब्रांडिंग हमेशा सफल रहती है। कामों को लेकर जनता से मिले फीडबैक पर प्रतिभा पाल मानती हैं कि सभी तरह के फीडबैक सभी ओर से आने देना चाहिए। इनमें से मतलब की चीज़ों का चयन कर अपने काम की क्वालिटी और भी अच्छी कर सकते हैं। जिस तरह प्रतिभा पाल अपनी ड्यूटी अपने कामों को लेकर सख्त है, वहीं दूसरी ओर उनका एक अलग अंदाज भी है। इस आईएएस ऑफिसर को कुकिंग करना और कविता लिखने का बड़ा शौक है। अपने खाली वक्त में वो अपने इस शौक को पूरा कर लेती हैं। प्रतिभा पाल अब तक कई सारी कविताएं लिख चुकी हैं और तो और दुष्यंत उनके पसंदीदा कवि हैं। प्रतिभा पाल पहली ऐसी आईएएस अधिकारी है जिन्होंने सतना में अपने कार्यकाल के दौरान युवाओं को निःशुल्क कोचिंग दी। आईएएस और एसएससी जैसी परीक्षाओं की तैयारी के लिए प्रतिभा पाल ने कोचिंग की शुरुआत की, जिसमें वो खुद भी क्लास लेती थी। भारतीय प्रशासनिक सेवा की वरिष्ठ महिला अधिकारी प्रतिभा पाल सतना और उज्जैन नगर निगम आयुक्त रह चुकी हैं। प्रतिभा पाल की पहचान एक सख्त प्रशासक है। इस नई पोस्टिंग के साथ इंदौर नगर निगम में पहली बार महिला अधिकारी को कमिश्नर बनाया गया है। सरकार ने एक साल के लिए प्रदेश में प्रशासनिक समितियों का गठन करने का ऐलान तो कर दिया है, लेकिन अभी इसका गजट नोटिफिकेशन नहीं होने के कारण समिति का गठन नहीं हुआ है। लॉकडाउन के बाद अगर इसका गजट नोटिफिकेशन हो जाता है तो पूर्व महापौर से प्रशासनिक समिति का अध्यक्ष बनने पर मालिनी गौड़ को शहर के विकास के लिए निगम कमिश्नर से अच्छा सपोर्ट मिल सकता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.